हज़े न्यूज की रिपोर्ट ज्यादा जानकरी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए नम्सकार आप सब का स्वागत है एच्जिय न्यूज में रिलायन्स ज्यूर का फ्री हैपी न्यूएर ओफा इकतीस मार्च को राद बारह बजे खत्म हो जाएगा यानि बारह बजे के बाद यूजिस को डाटा यूज करने के लिए पैसे खर्च करने होंगे कमपनी इसके लिए तई टरिफ प्लान भी लाउंच कर चुकी है कमपनी में यूजिस को ज्यादा फाइदा देने के लिए प्राइम मेंबर्शिप शुरू की है इस मेंबर्शिप को लेने का ये लास्ट वीक है यूज एक अप्रेल से ज्यादा डाटा चाहता है तो उसे 31 मार्च तक प्राइम मेंबर्शिप लेना होगी हाला की अब ऐसा सुनने में आ रहा है की प्राइम मेंबर्शिप लेने की लास्ट डेट को अगले महीने तक बढ़ाया जा सकता है 30 अप्रेल हो सकती है डेडलाइन टेल एनालेसिस की एक रिपोर्ट के मताबिक प्राइम मेंबर्शिप सब्स्क्रिप्शन की डेडलाइन 30 अप्रेल तक बढ़ाया जा सकती है हाला की कमपनी ने इसके बारे में अभी कोई ओफिशिल जानकारी नहीं दी है इतना ही नहीं कमपनी लगातार 31 मार्च तक ट्राइम मेंबर्शिप लीकर अनलिमिटेट मार्च या कंटीनीवन होएगा का प्रमोशन कर रही है रिलायन्स जी इसलिए बढ़ा सकती है प्राइम मेंबर्शिप की डेडलाइन 100 मिलिन से ज्यादा यूजस चीयों के साथ जूड़ चुके हैं कमपनी के मुताबिक 50 प्रतिशत से ज्यादा यूजस प्राइम मेंबर्शिप ले चुके हैं कंपनी की कोशिश सभी यूजर्स को प्राइम मेंबर्शिप देना है